Hello Students, तो आज मैं आपके साथ एक इंपॉर्टेंट यूनिट डिस्कस करने वाला हूं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यूनिट का नाम क्या है? यूनिट का नाम है यहाँ पर सरकारी बजट एवं अर्थव्यवस्था। तो इस यूनिट में या इस चैप्टर में हम ये डिस्कस करेंगे कि एक तो बजट होता क्या है या कह लीजिए सरकारी बजट क्या होता है। साथ ही हम ये भी डिस्कस करने की कोशिश करेंगे कि सरकारी बजट किस तरह से हमारी अर्थव्यवस्था पर प्रभाव डालता है, सरकारी बजट से सरकार क्या-क्या कर सकती है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम है Ravi kashyap और आप देख रहे हैं Economics King 95 plus series. तो बच्चों लोग, जैसा कि आज का टॉपिक है, आज हम डिस्कस करने वाले हैं सरकारी बजट के बारे में। तो सबसे सिंपल जो वर्ड चीज आ रही है, सबसे सिंपल जो चीज आज हमें समझनी है, सबसे पहले हमें यही समझना पड़ेगा कि बजट का अर्थ होता क्या है। ठीक है, सरकारी बजट की बात नहीं करेंगे, पहले हम बजट की बात करेंगे। बजट का मतलब क्या होता है। तो बजट को समझाने के लिए पहले मैं आपको दूसरी स्लाइड पे लेके चलता हूं। देखिए, बजट को समझने के लिए सिंपल से एक एग्जांपल समझिए। जब हम बजट की बात कर रहे हैं तो बजट एक ऐसी चीज है जो हर घर में बनाया जाता है। सबसे पहले इस वर्ड का अर्थ क्या है? कई बार हमने इस वर्ड को अपने घरों में यूज होते हुए सुना है। बजट का अर्थ होता है कई बार कि यार चलो दिवाली आ रही है बजट बना लेते हैं, घर में शादी आ रही है बजट बना लेते हैं। तो बजट का मतलब क्या है? एक्चुअली वो ये कहना चाह रहे हैं बजट का मतलब कि फ्यूचर में हमारे पास क्या आने वाले हैं, व्यय होने वाले हैं। उन व्ययों के लिए कहां से पैसा आएगा तो ये पता लगाना है और कहां खर्च होगा ये पता लगाना है। तो ध्यान रखना, क्या बोल रहा हूं, आने वाले आय और आने वाले व्यय, आने वाले व्यय का पता लगाना कि कहां से इनकम आने वाली है और कहां पे इनकम जाने वाली है, उसका ब्यौरा बनाना, उसकी डिटेल बनाना, चाहे कागज बनाओ चाहे मन में बनाओ, उसे हम बोलते हैं बजट। तो ये घर में बनाया जाता है। उसी तरह से एक देश की जो सरकार होती है वो देश को चलाने के लिए उसे पैसा चाहिए, ठीक है, तो वो भी क्या बनाती है, वो बजट ना बना के, मतलब वही बजट बनाते हैं लेकिन उसका नाम क्या कहलाएगा, सरकारी बजट। अब सरकारी बजट है तो यहां पर सरकार ये पता लगाएगी कि आने वाले साल में हम कहां कहां से पैसा कमाएंगे और कहां कहां पे खर्च करेंगे। ध्यान रखना, बजट ना पास्ट के बारे में नहीं होता, बजट का लेना देना फ्यूचर के बारे में होता है। तो बजट में हम क्या पता लगाएंगे कि सरकार की बजट आय, आय को मैं यहां पर प्राप्ति भी बोल सकता हूं, ठीक है, और बजट में सरकार कहां पे खर्च करेगी, उन चीजों का हम डिस्कस करेंगे। ध्यान रखना, जब मैं बजट आय की बात कर रहा हूं तो आने वाली बात कर रहा हूं, ये आय नहीं आएगी, आने वाली आय की बात करें, और ये होंगे, होने वाले व्यय हैं, ये वाले व्यय हैं, अभी हुए नहीं है ये, ठीक है। तो बजट का जो लेना देना होता है वो फ्यूचर से होता है। तो डेफिनेशन देखो जरा, सबसे पहले बजट की क्या दी है यहाँ पर।
डेफिनेशन सबसे पहले यहाँ पर बजट की बता रहे हैं कि बजट आगामी वित्तीय वर्ष में, क्या बोला है, आगामी, आने वाले, आगामी मतलब आने वाले वित्तीय वर्ष एक अप्रैल से जो कब तक चलता है, इकतीस मार्च तक चलता है। सरकार की अनुमानित व्यय, सरकार के अनुमानित व्यय, क्या बोला है यहाँ पर, एक वर्ड आया अनुमानित। अनुमानित का मतलब होता है माना। हमें पता है, मैंने बोला आने वाली इनकम, हमें नहीं पता टैक्स कितना आएगा, हमें नहीं पता जीएसटी कितना आएगा, हम तो अंदाजा लगा रहे हैं कि सरकार कि इतना टैक्स आ सकता है, तो उसे हम क्या मानेंगे, अनुमानित व्यय, ठीक है। और अनुमानित आओ, और हम आने वाले समय में कहाँ कहाँ खर्च करने वाले हैं, तो सबसे पहले अनुमानित व्यय होने वाले प्लस अनुमानित प्राप्ति हो या आय, जहां से पैसा आएगा उसका विवरण जो होता है, वित्तीय विवरण, उसे हम क्या बोलते हैं, बजट बोलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने बता दिया बजट का अर्थ क्या होता है। दो चीज याद रखना, आने वाले वार्षिक वर्ष में, वित्तीय वर्ष में सरकार को कहां से पैसा आने वाला है और कहां खर्च करने वाली है, उसका विवरण क्या कहलाता है, बजट कहलाता है। अब जब हम बजट करते हैं तो मैंने बताया बजट के दो हिस्से हैं, एक बजट को सरकार को पैसा आएगा और एक सरकार के पास पैसे जाएगा। तो यहां पर वही चीज आपको बतानी है। वैसे आपको बता दूं यहाँ पर बजट के घटक दो हैं, तो घटक पर चलो हम बाद में जाएंगे। नॉर्मली आपको ये पता पड़ गया बजट क्या होता है। अब बजट के थ्रू सरकार करती क्या है ये भी समझ लीजिए। तो यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट आ रहा है बजट के उद्देश्य। यहां से एग्जाम में कोई भी एक क्वेश्चन आ सकता है, पूछ लेगा। सबसे पहले यहां पर आते हैं, पहला उद्देश्य क्या है, संसाधनों का पुनः आवंटन। संसाधनों का पुनः आवंटन। देखो एक सिंपल सा मैं एग्जांपल लेता हूं, कुछ चीजें होती है, जैसे मैं एग्जांपल लेता हूं, एक पार्क है, पार्क एक सार्वजनिक वस्तु है, वो किसी व्यक्ति की प्राइवेट वस्तु नहीं है। और पार्क जो बनाया वो सरकार ने अपने पैसों से बनाया, बजट से बनाया। तो सरकार कुछ चीजें आपको ऐसी चीजें उपलब्ध कराती है बजट के थ्रू जिससे सभी लोग उसका क्या कर सके, सदुपयोग कर सके, चाहे वो अमीर हो चाहे वो गरीब हो। एग्जाम्पल के लिए सरकार रोड बना रही है, अमीर भी यूज कर सकता है, गरीब भी यूज कर सकता है। सरकार स्ट्रीट लाइट लगा रही है, अमीर भी यूज कर सकता है, गरीब भी यूज कर सकता है। तो सरकार अमीरों से पैसा लेकर वो ऐसी जगह पे खर्च करती है जहां पे दोनों के लिए फायदा हो, अमीरों के लिए भी और गरीबों के लिए। प्लस सरकार अपने संसाधनों में यह भी कोशिश करती है कि उन चीजों पर टैक्सेस ज्यादा लगाते हैं जिनको प्रमोट नहीं करना है, जैसे तंबाकू हो गया है ना, इन पर प्रमोट नहीं करना है, या पेट्रोल कार हो गया, इन्हें प्रमोट नहीं करना है, तो इन पर टैक्स क्या लगाना चाहिए, ज्यादा लगाना चाहिए। वहीं मान लो इलेक्ट्रिक व्हीकल है तो उसको प्रमोट वो क्या करना चाहती है, ज्यादा करना चाहती है, तो उस पर वो टैक्स क्या लगाएगी, ठीक है। तो संसाधनों का आवंटन मतलब कुछ ऐसी सार्वजनिक वस्तुओं का निर्माण करना, सार्वजनिक वस्तुओं का निर्माण करना जो दोनों के प्रयोग में लाई जा सके, अमीर भी और गरीब भी, ठीक है। दूसरा उद्देश्य है बजट के पैसों का आय तथा संपत्ति या धन का पुनर्वितरण। देखो आपको बता दूं, देश में दो लोग हैं, एक तो अमीर है और एक गरीब है।
जीएसटी एक अप्रत्यक्ष कर है जो सभी देते हैं, लेकिन आयकर की बात करूं, आयकर इनकम टैक्स, वो कुछ ही लोग देते हैं। इंडिया में लगभग लगभग ये बोला जाता है कि 100% में से केवल 5% लोग ही देश के अंदर आयकर भरते हैं। चलो कोई बात नहीं, तो इसका मतलब जो आयकर भर रहे हैं वो एक लिमिट से थोड़ा सा ज्यादा कमा रहे हैं, तो सरकार इनसे पैसा क्या करती है, लेती है, और इन पे क्या करती है, खर्च करती है, देती नहीं बोलूंगा, खर्च करती है। तो सरकार क्या करती है, बजट के माध्यम से अमीरों से टैक्स दे दो, अमीरों से टैक्स ले लो, अमीरों से टैक्स ले लो, और अमीरों से टैक्स लेकर उस पैसे को इकट्ठा करके उन लोगों पे खर्च करती है जिनके पास संसाधन इतने नहीं है, सक्षम नहीं है, तो उनको पर वो खर्च करती है, स्कूल पे खर्च कर दिए, हॉस्पिटल पे खर्च कर दिए। तो ये क्या हुआ, सरकार ने आय और धन का क्या करा, बजट के द्वारा पुनः वितरण किया, कुछ लोगों से लेकर दोबारा से किसी और को दे दिया, ठीक है, ओके। दूसरा, आर्थिक स्थिरता। हमारी अर्थव्यवस्था में हमेशा उतार चढ़ाव आते रहते हैं, तो उसको एक ट्रैक पे लाने के लिए सरकार को पैसे खर्च करने पड़ते हैं। वो पैसा भी सरकार को कहां से मिलता है, बजट के थ्रू ही जो पैसा आता है ना, वही निकालती है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, लगभग सरकार का कितना बजट होता है तो बता दूं, 30 से 40 लाख करोड़, 30 से 40 लाख करोड़ के तो व्यय व्यय होते हैं एक साल के लिए, और 25 से 30 या 35 लाख की क्या होती है, इनकम होती है। इससे एक और चीज समझ आ रहा है, सरकार की आय कम होती है इंडिया में और व्यय क्या होते हैं, ज्यादा होते हैं। यस, क्योंकि हमारा जो देश है वो एक डेवलपिंग कंट्री है, विकासशील देश है, आगे बढ़ रहा है, तो खर्चा क्या करना पड़ेगा देश पे, ज्यादा करना पड़ेगा। तो ऐसी स्थिति में सरकार क्या कर रही है, व्यय ज्यादा कर रही है, तो हमारे हर साल जो बजट बनता है वो घाटे का बजट बनता है। चलो आगे देखते हैं। दूसरा, सरकार कई सारी सार्वजनिक उद्यम चला रही है, जैसे रेलवे ले लो, ठीक है, छोटा सा एग्जांपल बहुत अच्छे से पता होगा, जैसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ले लो, जैसे एमटीएनएल ले लो, अब अलग बात है आप चलाते ना हो, एमटीएनएल की जिस सिम हो गई, ये सार्वजनिक उद्यम है। ऐसे बहुत सारे सौ डेढ़ सौ उद्यम है। सरकार को उनको चलाने के लिए क्या चाहिए, पैसा चाहिए। वो पैसा कहां से आता है, बजट के थ्रू, याद रखिएगा। उसके बाद देश का विकास करना है, कई सारी योजनाएं बनानी है, जैसे आपने टेंथ पढ़ा होगा मनरेगा, जिसमें सौ दिन का लोगों को रोजगार दिया जाता है। ऐसे सरकार बहुत सारी योजनाएं चलाती है, कुछ लोगों को, गरीब लोगों को घर देना सस्ती दरों पर, ठीक है, तो उन चीजों के लिए पैसा कहां से आएगा, बजट से। उसके बाद निर्धनता एवं बेरोजगारी को दूर करना, मैंने बताया इसी की तरह जब गरीबी है तो उसको राशन उपलब्ध कराना लोगों को, पैसा कहां से आएगा, बजट से आएगा। बेरोजगारी है तो उनको रोजगार देने के लिए कुछ ऐसी स्कीम लेके आना जहां से रोजगार उत्पन्न हो, पैसा कहां से आएगा, बजट से आएगा। तो बजट से सरकार इतने सारे काम करती है। अब पेपर में क्वेश्चन ऐसे नहीं आएगा कि बजट के कोई चार उद्देश्य बताओ, पेपर में से इसमें से कोई भी आपको दो दे देगा, एक हो सकता है, एक हो सकता है, एक दे दे और बोलेगा इसकी व्याख्या करो कि किस तरह से इसका बजट का प्रयोग किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल आ गया, आय तथा संपत्ति या आय तथा धन का पुनः वितरण समझाइए बजट का उद्देश्य, तो आपको इसे एटलीस्ट सात आठ दस लाइनों में डिस्क्राइब करना पड़ेगा। डिटेल के लिए आप किसको फॉलो कर सकते हैं, आप अपने नोट्स अपनी बुक को फॉलो कर सकते हैं, ठीक है।
ये मेरी तरफ से था पार्ट वन। अगर आप इंटरेस्टेड हैं, चाहते हैं कि मैं इसका और पार्ट बनाऊं, तो मुझे कमेंट करके बता देना, मैं इसका नेक्स्ट पार्ट लेके आऊंगा जिसमें हम इसके आगे की टॉपिक डिस्कस करेंगे, जहां पर हम बजट के घटक और बजट किस तरह से काम करता है ये डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you, tata and bye bye.